नागपूर राना प्रताप नगर थानाक शेत्र से तीन दिनों से लापता व्यक्ति की संदेहास पद मौत का मामला सामने आया है वाडी थाना अंतरगत वरधामना के नाले में लापता व्यक्ति का शव बरामद हुआ पुलिस का कहना है कि शरीर पर जक्मों के कोई निशान नहीं है जाच में मृत्यू का कारण पता चल पाएगा मृतक पन्ना से ले आउट स्वावलंबी निवासी लक्षमिकांत एकनात तवाने बताया गया है लक्षमिकांत अविवाईत थे अपनी माव बहन के साथ रहते थे और प्राविट कंपनी में सेक्यरिटी गाड का काम करते थे गुरवार की राद तक घर नहीं लोटे तो माव बहन परिशान हो गए काफी पुछताश के बाद कुछ पता नहीं चला शुक्रवार को राना प्रतापनगर थाने में लापता होने की शिकायत की गई शनिवार की दोपर वाड़ी पुलिस को जानकारी मिली कि आठवा मैल से वड़दामना के बीच एक नाले में शव पड़ा है खबर मिलते ही इंस्पेक्टर प्रदिप रायनावार अपने टीम के साथ मौके पर पहुँचे शव सरने लगा था बारी किसे जाज की गई लेकिन शरीर पर जख नहीं दिखाए दिया पुलिस ने पंचनमा कर शव को पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है फिलाल पुलिस ने आकस्मिक मुरुत्यों का मामला दर्च किया है झाल पुलिस ने जाए रचाए बारे लेकिन दिया है झाल पुलिस ने जा है